वो कहते हैं ना, कुछ पाना है तो कुछ करना होता है। सो आज मैं आपके लिए सामने आज हाजिर हूँ द एक बहुत ही अच्छे कोटेशन के साथ, और वो है the best views comes after the hardest climb. तो यार दोस्तों, अगर आपको आईएएस बनना है तो मेहनत से मत कतराना, कीप स्टडी, यही है मंत्र। Keep revise, keep study, this is the key and the mantra for achieving your goals and that is IAS. तो इसी के साथ शुरू करते हैं। हाय गाइस, मेरा नाम है Vivek Mishra and welcome to study IAS। और आप सभी, अ, जानते हैं हम यहाँ पे आज, अ, I think चौथी क्लास है और हम इसमें कवर कर रहे हैं हिस्टोरिकल अंडरपिनिंग्स को। तो हमने कल समझा था हिस्टोरिकल अंडरपिनिंग्स के पहले पार्ट के बारे में और आज हम चार्टर एक्ट से स्टार्ट करेंगे। So before going to the class, first of all आज आप सभी को मैंने बताया था यहाँ पे हो रही है Unacademy Summit आज से, यानी 26 जून से, जो कि 27-28 जून तक चलेगी। और ये 3 डेज समिट Unacademy Summit हो रहा है जिसमें 56 पैनल डिस्कशन है, 56 आइकॉनिक स्पीकर्स यहाँ पर अपने, ए, व्यूज शेयर करेंगे और 29 वर्कशॉप्स होंगी। तो इसे देना मत भूलिएगा, ठीक है। और यहाँ पर कौन-कौन आने वाले हैं, तो mister doctor Shashi Tharoor, doctor Kiran Bedi, Kapil Dev, Shri Pranab Mukherjee former president of India, Jairam Ramesh and Bollywood actor Rajkummar Rao, और भी कई बहुत ही, अ, इंपॉर्टेंट हस्तियां आ रही हैं जैसे डीपी अग्रवाल सर। सो इस तरीके के कई सारे, अ, बड़े लोग जो ब-, जिन्होंने कुछ अचीव किया है अपनी लाइफ में, वो अपने शेयर, अपने थॉट शेयर करेंगे to, uh, which is a very important in the UPSC civil services examination. तो इसे जरूर देखिए, go to register now and then watch it now. Okay, so शुरू करते हैं आज की क्लास Charter Act of 1793 के बारे में। देखो, मैंने पहले बताया था कि चार्टर एक्ट जो उन्होंने बोला था कि बी-, हर 20 साल में इशू करेंगे, उसी का ये पार्ट है जिसमें ये कम से कम मैं बता दूं, एक सेकंड, हाँ, चार्टर एक्ट कितनी बार आता है, 1 2 3 4, 4 बार, ठीक है ना। 1793, 1813 एंड 1833 एंड 1853, हर 20 साल में इन्होंने चार्टर एक्ट को रिवाइज करा, मैंने पहले ही बताया था। तो Charter Act of 1793 की बात करें तो इसकी क्या प्र-, अ, इसकी क्या फीचर्स थे, तो सबसे पहले आप जानो कि इसने मोनोपोली को एक्सटेंड कर दिया। किसकी मोनोपोली? ईस्ट इंडिया कंपनी की मोनोपोली। देखो, आप इसे ऐसे समझ सकते हो कि जैसे this is the रिलायंस कंपनी ऑफ इंडिया, ठीक है ना, रिलायंस इंडस्ट्री है। अब इसको अगर इंडियन, अ, गवर्नमेंट अगर मोनोपोली दे दे किसी चीज की, तो सिर्फ इस उस मतलब जिस भी ट्रेड की या जिस भी फील्ड की, जिस भी सेक्टर की मोनोपोली मिलेगी उसे, तो सिर्फ उसमें सिर्फ वही कंपनी यानी रिलायंस इंडस्ट्री ही काम कर सकती है, अदर कंपनियाँ जो कि इंडिया की हैं वो वहाँ पे काम नहीं कर सकती। सेम आप इसे सम-, समझ सकते हो कि वहाँ की जो ब्रिटिश कंपनी थी ईस्ट इंडिया कंपनी, उसे ये मोनोपोली मिली थी जो एक्सटेंड होती गई, ठीक है ना। तो इसमें भी यहाँ पे 20, अ, साल में ये जो रिवाइज होता था, इसमें इन्होंने नाइनटीन, अ, सेवनटीन नाइंटी थ्री में ये जो चार्टर एक्ट आया, इसमें इन्होंने इसकी मोनोपोली को फिर से 20 साल के लिए एक्सटेंड कर दिया, ठीक है। So this was the feature. और एक और इंपॉर्टेंट बात, इसमें जितने भी फीचर्स मैं बता रहा हूँ ये सारे ही बहुत इंपॉर्टेंट हैं। Only main features and important features I have, uh, I am here covering, so, uh, इसे जरूर से आपको पढ़ना है, ठीक है। तो गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल जो थे उन्हें ग्रांट की गई। देखो जो कॉर्नवालिस के साथ मैंने बताया था कि ओवर रूलिंग पावर दी गई थी, वो अब गवर्नर जनरल सभी के लिए इसे एक्सटेंड कर दी गई थी एंड टू अदर सबॉर्डिनेट्स, है ना। ओवर रूलिंग पावर सब, अ, जो थी इनकी काउंसिल की, ये एक्सटेंड कर दी गई कॉर्नवालिस के बाद सभी के लिए, जितने भी गवर्नर जनरल अब आएँगे सभी के लिए इस एक्ट के थ्रू ओवर रूलिंग पावर इन्होंने एक्सटेंड कर दी, ठीक है ना। और एक और प्रोविजन बनाया कि जितने भी सीनियर ऑफिशियल्स हैं कंपनी के, वो अगर इंडिया छो-, इंडिया छोड़ करके आते हैं कहाँ, ब्रिटेन, तो उन्हें पहले परमिशन लेनी होगी गवर्नमेंट ऑफ ब्रिटेन से, बिकॉज ये विदाउट परमिशन ये बैन कर दिया गया, ठीक है ना। तो if senior officials wanted to back to Britain और leaving India, so they had to take a permission of the government of the Britain, ठीक है ना। तो senior officials were forbidden by, uh, forbidden from the leaving India without the permission, ठीक है। तो ये थी कुछ main features of the Charter Act of 1793, और इसको रिन्यू किया गया कब, 1813 में। यानी ये देखो मैंने पहले ही बताया कि चार बार हुआ, तो 1793, 1813, 1833 एंड 1853, तो फर्स्ट ये हो गया। फिर 1813 में रिन्यू किया गया 20 साल बाद। तो आप देखिए अब 1813 का क्या, अ, फीचर है, इंपॉर्टेंट फीचर्स रहा इसमें, ठीक है ना। So this was the basically the act of parliament. Parliament ने इसे, अ, रिन्यू करा, जिसमें इन्होंने कंटिन्यू करा क्या, कंपनी रूल। कंपनी रूल को इंडिया में बरकरार रखा। अभी याद रखना कि क्राउन रूल नहीं चल रहा है इंडिया में ना, कंपनी रूल चल रहा है इंडिया में। जित भले ही वो ब्रिटिश पोजीशन है लेकिन कंपनी का रूल है वहाँ पे, ठीक है ना। तो इसके फीचर्स क्या-क्या थे, सबसे पहले अब याद दे, यहाँ ध्यान देने वाली बात है कि it ended the commercial monopoly. अब समझो क्या हुआ यहाँ पे, मैंने कल ही बताया था कि ब्रिटिश पार्लियामेंट और ब्रिटिश गवर्नमेंट के ऊपर एक प्रेशर था। कैसा प्रेशर? जो ब्रिटेन की अदर कंपनियां थी, rest of the, uh, companies of the Britain, uh, मतलब जो ईस्ट इंडिया कंपनी है उसको छोड़ करके, उनका प्रेशर था किसके ऊपर? ब्रिटेन गवर्नमेंट के ऊपर प्रेशर था। क्यों? क्योंकि वो चाहते थे, वो एक जेलसी फील करते थे उस टाइम, क्योंकि ईस्ट इंडिया कंपनी ऑलरेडी बहुत ट्रेड से प्रॉफिट कमा रही थी। हालांकि 1750 के बाद इसी की वजह से, अ, वहां पे इंडस्ट्रियलाइजेशन चालू हुआ, जिसमें बहुत सी मशीनें बनी, बो-, इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ, टेक्सटाइल म-, अ, मतलब सेक्टर अपना जो उनका था वो बहुत ग्रो किया, आप सभी जानते हैं उसको। तो वो सब अलग पार्ट चल रहा था, लेकिन फिर भी इनका प्रेशर शुरू से ही बना हुआ था। तो समहाउ इन्होंने क्या किया, अल्टीमेट इस एक्ट के थ्रू 1813 एक्ट में इनकी जो कमर्शियल मोनोपोली थी ना ईस्ट इंडिया कंपनी की इंडिया में, कि सिर्फ ईस्ट इंडिया कंपनी ही ट्रेड करेगी इंडिया में, इसको खत्म कर दिया। It ended the commercial monopoly. अब कमर्शियल मोनोपोली क्या है, मतलब जो ट्रेड करती थी ईस्ट इंडिया कंपनी भारत में, उसकी जगह वो तो करेगी, मतलब मोनोपोली खत्म किया है ना, ये नहीं कि उसको निकाल दिया। ईस्ट इंडिया कंपनी ट्रेड करेगी, लेकिन साथ ही साथ ब्रिटेन की और भी कंपनियां भारत में आकर यहां पर ट्रेड कर सकेंगी। This is the basic फंडा, ठीक है ना। So it ended the commercial monopoly of the East India Company, but यहां पे ध्यान देना, except the tea and trade with China. जो चाइना के साथ ट्रेड करते थे, ईस्ट इंडिया कंपनी ट्रेड करती थी, ओपीएम आपने सुना होगा, ओपीएम वॉर भी हुआ था। तो ओपीएम वॉर जो फोर्टी, अ, ऑलमोस्ट, अ, 1848 में हुआ था आई थिंक, सो जो भी था, तो ए, जो ट्रेड करते थे चाइना के साथ और साथ में जो ये टी का ट्रेड था ना, इसको छोड़कर इसका जो मोनोपोली था सिर्फ ईस्ट इंडिया कंपनी को बरकरार रखा, लेकिन अदरवाइज सब चीजें इससे हटा ली गई, ठीक है ना। तो सिर्फ ईस्ट इंडिया कंपनी क्या कर सकती थी, उसकी मोनोपोली थी टी में और ट्रेड विथ चाइना, ये याद रखना 1813 का ये, अ, फीचर था, ठीक है ना। नाउ अगला क्या था, दिस एक्ट एक्सप्लिसिटली, एक्सप्लिसिटली मतलब, अ, खुले तौर पर इन्होंने क्या किया, क्राउन की सोवरेनिटी दिखाई। अब ऑफ कोर्स आप देख सकते हैं क्योंकि कमर्शियल मोनोपोली ही खत्म कर दी, तो ओवरऑल यहाँ पे क्राउन सोवरेनिटी दिख रही है, क्योंकि under the government of Britain ये चल रहा है सब कुछ, तो क्राउन का सोवरेनिटी यहाँ पे इंडिया में यहीं से दिखने लगी थी, ठीक है ना। नाउ क्रिश्चियन मिशनरीज जो थी उनकी, उन्हें अलाउ कर दिया गया। They allowed the Christian missionaries to come in India और प्रोपोगेट और, uh, what to से, uh, preach the religious, uh, views, है ना। तो वो क्रिश्चियनिटी को, uh, स्प्रेड करें, प्रोपोगेट करें, उसका, uh, उसको, उसका विकास करें, ये सब की, uh, परमिशन उन्हें दे दी गई। तो क्रिश्चियन मिशनरीज फिर यहाँ पे धीरे-धीरे आने लगी हैं, अब आगे आने लगती हैं बाद में, आप, uh, सभी, uh, इसे देखेंगे। फिर अगला जो था 1 लाख रुपए, ऑलमोस्ट 1 लाख रुपए जो था, उस समय 1 लाख की कीमत बहुत होती थी, तो ये याद रखना कि 1 लाख रुपए जो था ना, इसे प्रोवाइड किया गया ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा to promote the education in India, ठीक है ना। 1 लाख रुपए दिया, साथ में फाइनेंशियल असिस्टेंट ये भी दिया गया। इस फाइनेंशियल असिस्टेंट से और क्या चीजें हुई, इस फाइनेंशियल असिस्टेंस से ये हुआ कि जो इंडियन कल्चर था ना उसे रिवाइव किया गया, इंडियन कल्चर को रिवाइवल मिला और प्रमोट किया गया किसे, साइंस को, साइंस पे फोर्स किया गया, साइंस पे बल दिया गया और साइंस का प्रमोशन किया गया। So these were the main features of the Charter Act of 1813। Now next आएगा Charter Act of 1833, जो कि आफ्टर 20 इयर्स फिर एक नया चार्टर रिन्यू किया गया। इसमें देखो, अभी पहले चार्टर जो एक्ट आया था 1813 में, इसमें क्या किया गया, जो मोनोपोली थी ईस्ट इंडिया कंपनी की, टी को छोड़ करके और trade with China, with China इसे छोड़ करके सब खत्म कर दिया गया मोनोपोली। लेकिन यहां पर इस एक्ट में कंप्लीट मोनोपोली खत्म कर दी गई, including the tea and including the opium और ट्रेड विथ चाइना, ठीक है ना। तो इसको भी कंप्लीटली खत्म कर दिया गया। अब यहां पे क्या आ गया पता है आपको, यहां पे आ गया फ्री ट्रेड। फ्री ट्रेड आप समझेंगे इसे इकोनॉमी के लेक्चर में, ये आपने सुना भी होगा। सो फ्री ट्रेड यहाँ पे पॉलिसी अपनाई गई और अब कोई भी यहाँ पे इसके साथ इन कंट्रीज में, इंडिया में, चाइना में, यहाँ ये, अ, फ्री ट्रेड कर सकते थे। ओके, नाउ कंपनी को क्या, अच्छा कंपनी का जब ये कमर्शियल मोनोपोली खत्म हो गई तो अब कंपनी पता है क्या बन गई, अब टोटल कंपनी बन गई fully purely company become the administrative body, सिर्फ वो एडमिनिस्ट्रेशन संभाल रही है इंडिया में, दैट्स ऑल। अदरवाइज जो उनका वो था, क्या बोलते हैं, कमर्शियल जो ट्रेड था, ये नहीं हो गया यहाँ पे कि ट्रेड खत्म कर दिया, मतलब कंपनी ट्रेड खत्म करके सिर्फ बस एडमिनिस्ट्रेशन संभाल रही, नहीं, ऐसा नहीं है, ट्रेड भी कर रहे हैं साथ में, लेकिन जो इनकी मोनोपोली, मैं बार-बार बोल रहा हूं, मोनोपोली खत्म कर दी गई, यानी अदर कंपनियां भी अब उनके सामने कॉम्पीट करेंगी, ठीक है। तो ये हो गई सिचुएशन। लेकिन अब जो मेन इनका फीचर था, तो इन्होंने प्योरली एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी इसे बनाकर छोड़ दिया है। अब ये सिर्फ एडमिनिस्ट्रेशन कर रही है प्लस साथ में ट्रेड भी कर रही है, ठीक है ना। नाउ इसे कहते हैं, इस एक्ट को कहा जाता है basically a final centralisation process. मैंने कल बताया था कि सेंट्रलाइजेशन का फर्स्ट प्रोसेस कब चालू हुआ था, जब उन्होंने अदर टू प्रेसिडेंसीज जो मद्रास और बॉम्बे की थी उनके गवर्नर्स को सबऑर्डिनेट कर दिया था governor general of the Bengal, याद है। तो ये फाइनल स्टेप था क्योंकि यहाँ पे सब कुछ ओवरऑल ले लिया गया, ठीक है ना। अब यहाँ पे एक चीज समझने लायक, अ, लायक बात है जो इम्प्लिसिट है, जो आप समझ सकते हैं, that is the we are now become the colony और कॉलोनी, सॉरी कॉलोनी नहीं, it's a colony. So we have become the now colony of the ब्रिटिशर्स, और ब्रिटिश बन चुका है यहाँ पे इंपीरियल पावर यानी कॉलोनियल पावर। वो हमारा कॉलोनियल मास्टर है और हम उसकी कॉलोनी हैं। यहाँ पे इसी एक्ट के थ्रू समझ में आता है दैट परमानेंटली हम कॉलोनी बन चुके हैं। कॉलोनी का मतलब क्या है? कॉलोनी का मतलब ये है कि जो लीगल और पॉलिटिकल कंट्रोल है ना कंट्री का, वो हमारे पास है ही नहीं। यानी जो इंडियंस हैं, जो नेटिव्स हैं यहाँ के, उनके पास जो लीगल और पॉलिटिकल कंट्रोल है ये है ही नहीं। ये कौन चला रहा है? ये ब्रिटिशर्स चला रहे हैं। तो ऑफ कोर्स कौन बन गया ब्रिटिश, अ, कौन बन गया मास्टर? ब्रिटिश। तो ब्रिटिश बन गया यहाँ पे इंपीरियल पावर और जिसको कहते हैं कॉलोनियल मास्टर, और हम बन चुके थे कॉलोनी। और ये है साहब गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल, जिसे इसी एक्ट के थ्रू एक नया ऑफिस क्रिएट किया गया, ना कि गवर्नर। देखो गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल पहले था, कल शायद मैंने गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया का यूज कर दिया था यहाँ पे, तो उसके लिए मैं माफी चाहता हूँ, लेकिन ये गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल था अभी तक। लेकिन इस एक्ट ने इस गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल की पोस्ट को एबॉलिश करके इसी को एक प्रमोशन कह सकते हैं या क्रि-, नया क्रिएट किया ऑफिस, जो अब कहलाया जाएगा as a governor general of India. और पहले गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया थे कौन? विलियम बेंटिंक, ठीक है ना, विलियम बेंटिक। और this is the picture of him. तो ये साहब थे पहले गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया। तो these were the features of the charter act of 1833। और इसके साथ ही और भी चीजें थी इसमें, जैसे एग्जीक्यूटिव काउंसिल को और एनलार्ज किया गया। क्या किया इसमें? एग्जीक्यूटिव काउंसिल जो उसकी बनी थी गवर्नर जनरल की, याद है ना, तो assist to assist the governor general. अब उसी में लॉ मेंबर को ऐड किया गया जो कि लेजिस्लेटिव फंक्शंस को किया करते थे, और पहले थे जो मेंबर लॉ मेंबर जिन्हें ऐड किया गया ये थे टीबी मैकॉले। मैकॉले का नाम आप सभी जानते हैं, इन्हें बताने की जरूरत नहीं है। तो so TB Macaulay was the first law member. Now all members become, देखो सॉरी मेंबर्स नहीं, जितने भी लॉज यहाँ पे जो पास कराए जाते थे ना, उन्हें ये एग्जीक्यूटिव जो कि लेजिस्लेटिव फंक्शंस भी किया करते थे, तो जितने भी लॉज यहाँ से पास कराए जा रहे हैं लेजिस्लेटिव काउंसिल से, उन्हें कहा गया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट और act of government of India. लेकिन इसके पहले क्या होता था, इसके पहले जितने भी लॉज बनाए जाते थे उन्हें कहा जाता था रेगुलेशंस, रूल्स एंड रेगुलेशंस, ठीक है ना। लेकिन जब ये रेगुलेट, जब ये लेजिस्लेटिव काउंसिल बन गई तो इस लेजिस्लेटिव काउंसिल से जो भी एक्ट पास होते थे उन्हें कहा जाता था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट और act of government of India, ठीक है, ठीक है। नाउ अब आता है नेक्स्ट Charter Act of 1853, फिर प्लस ट्वेंटी ईयर्स में इसे रिवाइज किया गया, ठीक है ना। तो एक तरीके से आप समझ सकते हैं दिस वाज द लास्ट, क्योंकि इसके बाद ये आया नहीं, तो this was the last charter of charter act.
This was the last charter act, ठीक है ना। इसमें क्या किया गया, जो अभी लेजिस्लेटिव काउंसिल और एग्जीक्यूटिव काउंसिल थी एक ही में थे, अभी लॉ मेंबर को ऐड किया गया, बताया मैंने, अब उसे सेपरेट कर दिया गया। Now they separated by this act of 1853, legislature and the executive functions were separated of the governor general's council, ठीक है ना। अब इनको दोनों को सेपरेट कर दिया गया और जो सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन जिसे, जिसकी तैयारी आप कर रहे हैं उसे ओपन कर दिया गया फॉर ऑल, ठीक है ना। गवर्नमेंट जो 1853 का ये चार्टर एक्ट था, इससे इन्होंने गवर-, सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन की जो ये एग्जाम होता था इसे ओपन कर दिया गया सबके लिए। अब इसमें इंडियन भी पार्ट ले सकते थे, ठीक है ना, कोई भी पार्ट ले सकता था, ओपन कर दिया गया सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन। और साथ में स्टैब्लिश करा अ सेपरेट लेजिस्लेटिव काउंसिल। बताया यहां मैंने, लेजिस्लेटिव हटा दिया, यहाँ पे एग्जीक्यूटिव फंक्शंस को सेपरेट कर दिया गया, जिसे कहा जाता है मिनी पार्लियामेंट, ठीक है। तो इनके कुछ मेंबर्स थे जिन्हें एक सेपरेट लेजिस्लेटिव काउंसिल बनाई गई, जिसे कहा गया मिनी पार्लियामेंट। और यहाँ पे याद रखना कि जो इनका टर्म था ईआईसी का, टर्म बोल रहा हूं ना मैं, याद रखना जो टर्म था उसको इनफाइनाइट पीरियड के लिए, इनफाइनाइट पीरियड के लिए बढ़ा दिया गया, रिन्यू कर दिया गया एक्ट ऑफ 1853 में। मोनोपोली हटा दी गई थी, लेकिन जो एक्ट, जो टर्म थी यहाँ काम करने की, उसको इनफाइनाइट पीरियड के लिए बढ़ा दी गई, जिससे ईस्ट इंडिया कंपनी ट्रेड भारत में करती रहे, ठीक है ना। और, और भी कंपनियां जो साथ में कर रही थी उसके बाद वो तो करेंगी ही, ठीक है। नाउ अब होता है इसी बीच 1857 का फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस और सिपाही म्यूटिनी, सिपाही विद्रोह, और या फिर जिसे कहते हैं प्रथम स्वतंत्रता संग्राम, भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम, ठीक है। वो हिस्ट्री, हिस्ट्री का पार्ट है, उसे आप अब मैं डिटेल में बताना चाहूंगा तो पूरा जाना पड़ेगा, वैसे भी कल की क्लास थोड़ी ज़्यादा डीप चली गई थी, तो वो आप हिस्ट्री में देख लीजिएगा। तो पहला आप इतना जान लो कि जो लिंकेज बना रहे जिसके कारण कि पहला जो प्रथम स्वतंत्रता संग्राम होता है, बाई चांस हम हार जाते हैं, यानी हम इंडियंस हार जाते हैं, और जब British government by chance luckily कुछ वजहों से somehow they just won the that, uh, war, उनको डिफीट करने में, उनको दबाने में, to substitute the this war they were succeeded the British government, तो वो क्या करते हैं, लेकर आते हैं government of India act of 1858।
ये याद रखना कि 1858 से 1947 जब हम आजाद हो रहे हैं ना, तब तक सीधे अंडर क्राउन रूल थे हम। तो ब्रिटिश, सॉरी, जो इंडिया था, India was under the British crown rule directly. इन्होंने मैडम ने इलाहाबाद में डायरेक्ट वहाँ से इंग्लैंड से बैठे बैठे ही अनाउंस करवा दिया कि now she was the empress, empress of the, empress of the India, यानी अब वो हमारी एम्प्रेस हैं, हम उनके अंडर में हैं। और इन्होंने एक एक्ट पास करवाया जिसका नाम था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858, ठीक है, जिसे हम आमतौर पर act of good governance of India के नाम से भी जानते हैं। Act of good governance of India मतलब देखो, बेसिकली इन्होंने, क्योंकि सिपाही विद्रोह हो चुका था तो जनता में असंतोष था, तो इन्होंने क्या करा कि एक्ट ऑफ गुड गवर्नेंस जो ये लेकर के आए, ये नाम था for a name sake it was a act of good governance of India. Basically ये कुछ नहीं था, act of good governance of East India Company था। मतलब जो ये नाटक चल रहा था इनके बीच में अंदर ही, तो ये अपनी ही जो ईस्ट इंडिया कंपनी की पॉलिसीज थी टू गवर्न इन इंडिया, उसको सुधारने के लिए बेसिकली ये एक्ट आया था। अदरवाइज ओवरऑल नेम से क्या रखा गया कि act of good governance of India, लेकिन एक्चुअली में याद रखना कि ये कुछ नहीं, सिर्फ कंपनी के अंदर की पॉलिसीज को सुधारने के लिए ये एक्ट आया था, ठीक है। सो नाउ इसका फीचर क्या था कि जो अभी मैंने बताया ना, गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया का जो पोस्ट था या जो ऑफिस था, उसे क्या कर दिया गया, एबॉलिश कर दिया गया, ठीक है। और अब बनाया गया नया ऑफिस जिसे हम जानते हैं वायसराय के नाम से। तो नया ऑफिस क्रिएट किया गया वायसराय, और पहले वायसराय थे हमारे लॉर्ड कैनिंग। यहाँ पे मैं एक बात कहना चाहूँगा कि आप लोगों को एक डाउट होगा कि पहला गवर्नर जनरल कौन था, पहला गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल कौन था, फिर ये वायसराय कौन था। तो अगर ऐसे आप अगर रट्टाफिकेशन के थ्रू अगर याद करने की कोशिश करोगे तो that is very difficult process, okay. तो आपको क्या करना है, यहाँ पे एक स्ट्रैटेजी टॉक आप समझ लो कि आपको स्ट्रैटेजी कैसे लेनी है यहाँ पे पढ़ने की। आपको क्या करना है कि जिस तरीके से, जिस वे में मैं यहाँ आपको पढ़ा रहा हूँ, उसी वे में आपको इसे क्रोनोलाइज बेस पे, क्रोनोलॉजिकल बेस पे आपको इसे याद करना है। और जैसे ही आप इसे पढ़ते, याद भी नहीं करना आपको, जैसे एक, जैसे आपने क्लास करी उसके बाद आप एक बार फिर इसकी नोट्स से जाएं, एक बार नोट्स पढ़ेंगे। उसके बाद आपने क्या करा कि आप LAXMIKANT को पढ़ लिए, आपने एनसीईआरटी आई थिंक आप पढ़ ही रहे होंगे, तो जितनी भी आपकी रीडिंग चलेगी साथ साथ में तो उससे एक अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी। और उसके बाद जब आपकी एक प्रिपेयर नोट्स, प्रॉपर नोट्स बन जाएगी, उसके बाद आपको जस्ट रिवाइज करना है। जितना ज़्यादा रिवाइज करोगे अपने आप ये आपको इसके जितने भी, जैसे indian polity है, एक किसी ने बोला था कि उन्हें आर्टिकल्स याद नहीं होता, तो आर्टिकल्स के लिए भी मैं बता दूं कि आर्टिकल्स और जितनी भी चीज़ें हैं ना, चाहे कोई भी सब्जेक्ट हो, ये सब धीरे-धीरे रिवाइज और रिटेन होता है। और उसका सिर्फ एक की है, and the key is revise, ठीक है। तो रिवाइज जितना आप करोगे उतना आपको इसका याद, ये याद होते जाएगा। अगर आपने सोचा कि नहीं मैं एक ही दिन में सब याद कर लूंगा तो दैट इज इम्पॉसिबल, ठीक है ना। तो एक ही दिन में नहीं IAS बन जाना है, it is a long process of one to one and half years, आप सभी जानते हैं। तो दोस्तों इसे आराम से क्लियर करो, आराम से क्रैक करो, और उसके लिए बस रीड, रिवाइज, अंडरस्टैंड। क्लास का मतलब होता है अंडरस्टैंडिंग। क्लास यहाँ पे सिर्फ आपको गाइड करती है, आप समझिए यहाँ से, उसके बाद रीड कीजिए, फिर रिवाइज कीजिए, और जितना रिवाइज करेंगे that is the ultimate key. Okay, so तो थोड़ा यहाँ पे ज्ञान की बातें हो गई, चलिए अब थोड़ी बैक टू द बिजनेस आते हैं यहाँ पे। तो हम बता रहे थे यहाँ पे कि गवर्नर जनरल ऑफ, अ, जो पोस्ट था बैंक इंडिया का, उसे एबॉलिश करके यहाँ पे वायसराय का नया ऑफिस क्रिएट किया गया, और पहले वायसराय थे हमारे लॉर्ड कैनिंग, ठीक है ना। साथ में जो डबल गवर्नमेंट सिस्टम था इनका, बोर्ड ऑफ कंट्रोल मैंने बताया था कल, और कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स, इसे एबॉलिश कर दिया गया और एक नया ऑफिस बनाया गया। अब ये याद रखना, जो ये डबल गवर्नमेंट सिस्टम चल रहा था बोर्ड ऑफ कंट्रोल और कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स का, इसे अबॉलिश करके न्यू ऑफिस क्रिएट किया गया। और वो ऑफिस कौन सा है? The secretary of the state of India. The secretary of the state of India. अब ये क्या है, तो इसे आप इस फिगर से समझ सकते हो, this is the schematic diagram, आप समझ सकते हो। मोटा मोटा मैं जनरल समझने के लिए ऐसा बनाया हुआ है। देखो, suppose the structure, structure of the UK कैसे था, सबसे ऊपर थी क्वीन, और किंग भी होते हैं ना, बट क्वीन उस टाइम है, तो क्वीन, क्वीन ही चली आ रही है अभी तक। तो हेड ऑफ द स्टेट कौन है? क्वीन, ठीक है। उसके बाद भले ही नॉमिनल है but head of the state तो क्वीन ही है, ठीक है। नाउ ये आप जो ये ब्लू है ना, ब्लू वाला ये, अ, डिब्बा <laughs> तो इसे आप समझ सकते हो ब्रिटिश पार्लियामेंट। सपोज एक सेकंड मैं कलर चेंज कर लेता हूँ थोड़ा यहाँ पे, हाँ, सो आप इसे समझ सकते हो ब्रिटिश पार्लियामेंट, ठीक है, ये है ब्रिटिश पार्लियामेंट। ब्रिटिश पार्लियामेंट के अंदर ही इन्होंने कैबिनेट मिनिस्टर के रैंक के साथ इन्होंने एक काउंसिल बनाई। ये ब्रिटिश पार्लियामेंट इंग्लैंड लंदन की बात की जा रही है ना, इंडिया की नहीं। तो वहाँ पे इन्होंने ब्रिटिश पार्लियामेंट के अंदर ही एक इंडियन काउंसिल बनाई जिसमें कैबिनेट मिनिस्टर रैंक के मिनिस्टर को एक पद दिया गया। कौन सा पद, वो कौन सा पोस्ट था, उसका नाम था secretary of the state of India, ठीक है। अब स्ट्रक्चर समझते जाना, सबसे ऊपर क्वीन, और क्वीन रूल इंप्लीमेंट कैसे हो रहा है ना, इसकी, इसको आप समझना ध्यान से। सबसे ऊपर क्वीन, फिर उसके बाद इंडियन पार्ल-, यूके पार्लियामेंट, उसके अंदर एक इंडियन काउंसिल बनाई गई जिसमें इंडियन को, जो यूके पार्लियामेंट थी उसी के एक कैबिनेट मिनिस्टर को secretary of the state of India का पोस्ट दिया गया, नया ऑफिस क्रिएट किया गया, और उनके अंडर में आते थे कौन, मिस्टर वायसराय ऑफ इंडिया। आप समझ रहे हो बात कैसे चल रही है यहाँ पे कहानी। सब, अब जैसे इंडिया के पर्सपेक्टिव में समझो, जैसे इंडिया, ठीक है ना, तो इंडिया में जितने गवर्नर जनरल थे सबऑर्डिनेट करते थे वायसराय को। अब वायसराय को सबऑर्डिनेट करेंगे, वायसराय क्या होगा, वायसराय डायरेक्ट आंसरेबल होगा किसको, secretary of the state of India को। और ये साहब किसको आंसरेबल होंगे, इंडियन काउंसिल को। और इंडियन काउंसिल आंसरेबल होगी ब्रिटिश पार्लियामेंट को, और ब्रिटिश पार्लियामेंट फिर जाकर के क्वीन को अपनी रिपोर्ट देगी। एंड इस तरीके से this hierarchical process was continued during the crown rule, और ऐसे क्राउन रूल इंप्लीमेंट होता था। तो ये हायरार्की सिस्टम समझ रहे हो। सबसे फिर एक बार मैं रिपीट कर देता हूँ। अ, सबसे पहले आप समझ सकते हो कि इंडियन जितनी princely states, sorry provincial states थे, वहाँ के जो इनके गवर्नर्स थे वो आंसरेबल थे किसको, वायसराय को। वायसराय डायरेक्ट आंसरेबल था। वायसराय देखता था पूरा ओवरऑल मैटर ऑफ इंडिया ना। वायसराय आंसरेबल था किसको, secretary of the state of India, जिसे इस एक्ट के थ्रू नया ऑफिस क्रिएट किया गया। Now secretary of the state of India किसके लिए आंसरेबल था, इंडियन काउंसिल के लिए। इंडियन काउंसिल कहाँ, ब्रिटिश पार्लियामेंट के ही अंदर एक इंडियन काउंसिल बनाई गई। अब इंडियन काउंसिल किसको आंसरेबल था, किसके लिए आंसरेबल था, मतलब अपनी रिपोर्ट अपनी, अ, चीजें शेयर करता था, ट्रांसपेरेंसी थी ब्रिटिश पार्लियामेंट को। और ब्रिटिश पार्लियामेंट अल्टीमेटली क्वीन को अपनी रिपोर्ट देती थी। That was the hierarchical system was continued at that time. तो ये बहुत लॉन्ग प्रोसेस थी भाई, थक गया मैं बताते बताते। तो this was the process. Now अब समझते हैं इंडियन काउंसिल एक्ट ऑफ 1861। अब आता है इंडियन काउंसिल एक्ट ऑफ 1861, ठीक है। ये तीन बार आता है, एक 1861 में, एक 1892 में और एक 1909 में, ठीक है, 1909 में। अब एक सेकंड, ना। तो फर्स्ट टाइम इसमें क्या हुआ गया, जब ये एक्ट आया ना इंडियन काउंसिल एक्ट ऑफ 1861, तो फर्स्ट टाइम इसमें जो लॉ मेकिंग प्रोसेस है ना इसे इंट्रोड्यूस किया गया और इसमें वायसराय जो थे हमारे वो नॉमिनेट कर सकते थे। So viceroy could nominate a few, यहाँ पे याद रखना, few Indians as a non official member, name से एक बस वो आ जाएँगे, देखेंगे, रहेंगे, बस उनका कोई रोल नहीं होगा, बट हाँ फॉर द नेम सेक उनको इंक्लूड करने के लिए नॉमिनेट कर सकता था कौन, वायसराय। सो यहाँ पे एक, अ, इस एक्ट में ये प्रोविजन बनाया गया that in the law making process the viceroy could nominate the few Indians people, Indian peoples और Indians as a non official members. Okay, now अगला प्रोविजन क्या था, इसी में आप इसे समझ सकते हो, जब यहाँ पे इंडियंस को इन्वॉल्वमेंट हो रही है, ज्यादा से ज्यादा लोगों को इन्वॉल्वमेंट हो रही है, so this was, this can be consider as the initiative और initiative process of the decentralisation. Centralisation वहाँ से चालू हुआ था और, अ, हमने कल देखा था। अब डिसेंट्रलाइजेशन प्रोसेस जो है वो इंडियन काउंसिल एक्ट ऑफ 1861 से स्टार्ट हो रहा है। क्यों? क्योंकि इसमें रिस्टोर की जा रही है powers to the Bombay and the Madras presidency. इनको वापस इनकी पावर्स कुछ दी जा रही हैं, some powers already that restoring with these presidencies, that is the Bombay and the Madras. ठीक है ना। अब इसी में इन्होंने इंट्रोड्यूस किया क्या, पोर्टफोलियो सिस्टम। अब ये पोर्टफोलियो सिस्टम क्या है, मतलब डिपार्टमेंटलाइजेशन। अब ये डिपार्टमेंटलाइजेशन क्या है, देखो डिपार्टमेंटलाइजेशन मतलब देखो पोर्टफोलियो सिस्टम आप सभी जानते हैं, जब भी इंडियन गवर्नमेंट जब, अ, जैसे पिछले साल 2019 में जब चुनाव हुआ तो मोदी गवर्नमेंट वापस आ गई। अब उन्होंने पोर्टफोलियो, पोर्टफोलियो मतलब किसको कौन मंत्रालय मिलेगा, कितना डिप-, कौन सा डिपार्टमेंट मिलेगा, that is the portfolio system. Departmentalisation का मतलब जितने ज्यादा डिपार्टमेंट रहेंगे उतनी आंसरेबिलिटी और ट्रांसफरेबिलिटी, ट्रांसफरेबल जो गवर्नमेंट है वो बन पाएगी। तो ट्रांसपेरेंसी यहाँ पे इंक्रीज, अ, होगी, इसके लिए इन्होंने पोर्टफोलियो सिस्टम को इंट्रोड्यूस किया। और हालाँकि इंट्रोड्यूस इन्होंने पोर्टफोलियो सिस्टम को ऑफिशियली यहाँ पे इन-, इंट्रोड्यूस किया, बट इसके पहले ही 1859 में लॉर्ड कैनिंग साहब ने इसे इंट्रोड्यूस कर दिया था, लेकिन इस एक्ट में ऑफिशियली ओवरऑल इसे इंट्रोड्यूस किया गया। ठीक है, पोर्टफोलियो सिस्टम समझ गए आप लोग, मतलब जितने ज्यादा डिपार्टमेंट बनाए गए, जितने ज्यादा डिपार्टमेंट उतनी आंसरेबिलिटी बढ़ेगी। आंसरेबिलिटी मतलब उतनी हमारी, क्या बोल सकते हैं इसको हिंदी में, अ, उत्तरदायित्व, सॉरी मैं हिंदी में अभी बोल रहा हूँ, तो, अ, आंसरेबिलिटी बढ़ेगी, आंसरेबल होगा, ट्रांसपेरेंसी बढ़ेगी। That is the main objective of this portfolio system by this Indian Council Act of 1861। Clear? Now देखो, कोई भी अगर प्रॉब्लम जाए प्लीज कमेंट बॉक्स में लिख के बताओ, मैं उसका आंसर दूँगा, ठीक है ना। क्वेश्चन पूछना मस्ट है, क्योंकि क्वेश्चन अगर आपके माइंड में रेज नहीं हो रहे हैं दैट मीन्स, अ, अगर, अ, दो, इसके दो रीजंस हैं। First, everything is cleared now, second that nothing is cleared, तो ये भी हो सकता है। तो अगर आपको सब कुछ क्लियर हो रहा है दैट्स वेरी गुड, एंड अगर कुछ प्रॉब्लम आ रही है इसमें तो आप इसे, अ, पूछ सकते हैं, ठीक है ना। नाउ इन्होंने क्या किया, इस एक्ट के थ्रू पावर दी। किसकी पावर, काहे की power, that is ordinance power. Viceroy को पावर दी गई ऑर्डिनेंस इशू करने की, कि वो इंपॉर्टेंट इमरजेंसी टाइम पे और इंपॉर्टेंट मैटर पे ऑर्डिनेंस इशू कर सकते थे। ऑर्डिनेंस क्या है? ऑर्डिनेंस मतलब that act which is passed without the consent of the legislative council, ठीक है ना। बिना लेजिस्लेटिव काउंसिल के ही, जैसे प्रेसिडेंट आज की डेट में अगर लेजिस्लेटिव लोकसभा ना चल रही हो तो वहाँ पे प्रेसिडेंट ऑर्डिनेंस जारी कर देते हैं, लेकिन हाँ एक शर्त है वहाँ पे कि छह महीने के अंदर अंदर, वहाँ पे छह महीने, हाँ शायद छह महीने के अंदर अंदर उनको कंसेंट लेना पड़ता है लोकसभा और राज्यसभा का, ठीक है ना, अदरवाइज लैप्स हो जाता है वो। लेकिन वो that is another matter, but ordinance मतलब समझो आप कि ऑर्डिनेंस एक ऐसा एक्ट है, एक ऐसा कानून है जिसे डायरेक्ट वायसराय और आपकी डे-, आज की डेट में प्रेसिडेंट इशू कर सकते हैं, तो वो इशू कर सकते थे। तो ये पावर इशू करने की, ऑर्डिनेंस इशू करने की दी गई किसमें, इंडियन काउंसिल एक्ट ऑफ 1861 में दी गई by the British government to the viceroy, ठीक है। नाउ अब आता है इंडियन काउंसिल एक्ट ऑफ 1892। इसमें क्या किया गया, जो इनकी काउंसिल थी लेजिस्लेटिव फंक्शंस में, इसमें लेजिस्लेटिव काउंसिल्स में 16 मेंबर कर दिया गया इंडियंस को, ठीक है ना। 16, अ, सॉरी, इंडियन जो इनकी मेंबर्स थी इसको इंक्रीज करके 16 कर दिया गया टोटल। और इसमें जो और भी इंडिपेंडेंट हम कह सकते हैं नॉन ऑफिशियल्स मेंबर्स थे सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल में, उसे भी, अ, बढ़ाया गया, जैसे Bengal chamber of the commerce. तो this was the Indian act of Indian council act of 1892। Now Indian council act of 1909, this was the most important one. अब जैसा कि आप सभी जानते हैं, ये महाशय, ये महान पुरुष दो बैठे हैं हमारे सामने, ये थे मॉर्ले मिंटो, और Morley-Minto रिफॉर्म्स भी इस एक्ट को कहा जाता है। इस एक्ट को आपने बहुत ध्यान से सुना होगा, कई बार सुना होगा, इसका जिक्र आया होगा आपके, अ, हिस्ट्री में भी और indian polity में भी, अगर आपने पढ़ा होगा अभी तक तो इनका जिक्र जरूर आता है, ठीक है। सो Morley-Minto रिफॉर्म्स क्या था, बेसिकली लॉर्ड मॉर्ले जो थे वो थे state secretary of the state of India, जैसा कि मैंने अभी बताया, secretary of the state of India, है ना।
तो वो कौन थे? लॉर्ड मॉर्ले। और लॉर्ड मिंटो जो थे वो थे वायसराय उस टाइम के 1909, ठीक है। लॉर्ड मिंटो को कहा जाता है father of the communal electorate. अब क्यों कहा जाता है उसे, इसके फीचर जब हम अभी समझेंगे एक, एक, एक मिनट बाद तो आप समझ सकते हैं। तो आपको ये ध्यान देना है कि Morley-Minto रिफॉर्म्स जो था वो, वो क्यों इसे नाम दिया गया, because simple reason, because Lord Morley जो था वो था उस टाइम का secretary of the state of India, और लॉर्ड मिंटो जो था वो था viceroy of India at that time. और लॉर्ड मिंटो को, लॉर्ड मिंटो को फादर ऑफ कम्युनल इलेक्टोरेट भी कहा जाता था। अब क्यों कहा जाता था, चलिए समझते हैं, इसके फीचर्स समझिए। देखो, जो लेजिस्लेटिव काउंसिल थी ना सेंट्रल की और प्रोविंशियल जो इनका था स्टेट, उनके भी तो साठ, सोलह से इनको कर दिया गया साठ। अब जो अभी पिछले में सोलह किया गया बताया ना, अब उसे साठ कर दिया गया। सिक्सटीन टू सिक्सटी इंक्रीज कर दी गई the size of the legislative council from both the central and the provincial council, ठीक है ना। नाउ दे इंट्रोड्यूस्ड, ये, uh, मैंने बताया ना लॉर्ड मिंटो को क्यों फादर ऑफ कम्युनल इलेक्टोरेट कहा जाता है, क्योंकि इस बंदे ने फूट डालो और राज करो की नीति अपनाई। हिंदी में आप इसे समझ सकते हैं और इंग्लिश में divide and rule policy, because इसी बंदे ने मुस्लिम्स को एक अलग सेपरेट इलेक्टोरेट दे दिया, उनका अलग अब रिप्रेजेंटेटिव होगा, वो अलग वोट करेंगे, है ना। तो they just separated, Muslim Hindu में हिंदू मुस्लिम में फूट डालो राज करो, आपस में ही लड़ा दो, और इसका advantage already British East India Company और ब्रिटिश गवर्नमेंट ले ही रही थी, और यही इन्होंने किया। इसीलिए इन्हें कहा जाता है father of the communal electorate, because he was the man who introduced the separate electorate for the first time on the basis of the communal representation for the Muslims. Okay, now also he, uh, this act provided, this act provided the first time the association of Indians with the executive councils of the viceroy and the governor. जो देखो वाइसराय का जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल जो चल ही रहा था उस टाइम से, उसमें इन्होंने फर्स्ट टाइम इंडियंस को इंक्लूड करा। और वो कौन थे? पहले थे लॉ मेंबर के तौर पे Satyendra Prasad Sinha. As a law member he became the first Indian to join the Viceroy's Executive Council, ठीक है ना। नाउ अब होती है एंट्री हमारे फादर ऑफ द नेशन की, यानी एम के गांधी।
अब तक सब कुछ चल रहा था। अब महात्मा गांधी आते हैं साउथ अफ्रीका से भारत। जब ये यहाँ आते हैं तो ये देखते हैं कि हम इंडियंस की बहुत बुरी हालत हुई होती है। कैसे बहुत बुरी हालत हुई होती है? वो ऐसे कि बिकॉज वी इंडियंस, हमको पता ही नहीं था कि हम कब ब्रिटिशर्स के इतने डोमिनेशन में चले गए थे, उनके इन्फ्लुएंस में इतना घुस चुके थे कि हमें पता नहीं था। 99, देखो 99.9% लोगों को, पॉपुलेशन को पता ही नहीं था कि वी बिकेम द कॉलोनी, हम कॉलोनी बन चुके हैं। और कॉलोनी होता क्या है? This was the basic meaning. Colony है क्या, क्यों बन चुकी, मतलब पता ही नहीं है लोगों को, कुछ लोगों को छोड़कर, इसीलिए मैंने लिखा 99.9%। तो महात्मा गांधी, जैसे ये आप इस पिक्चर में देख सकते हैं, है ना, ये यहाँ पे लोगों को समझा रहे हैं। तो ना-, महात्मा गांधी आते हैं और वो लोगों को बताते हैं that we are now the colony of the British empire और अ ब्रिटिश गवर्नमेंट। अब कॉलोनी क्या होता है, देखो कॉलोनी का सिंपल मतलब है, एक सेकंड, अ, कहाँ चला गया, हाँ सॉरी। तो कॉलोनी का मतलब ये होता है बेसिकली दैट वी डू, अरे हाँ सॉरी गाइस, थोड़ा सा यहाँ पे, ओके। सो कॉलोनी का मतलब होता है we do not have a legal control in our country, we do not have a political powers in our country, and we don't have our own the head of the state. यानी हेड ऑफ द स्टेट तो क्राउन रूल चल रहा था, तो ना हमारा कोई Indian head of the state है, ना हमारे पास किसी भी प्रकार की पॉलिटिकल पावर्स हैं कि हम कंट्रोल कर पाए, ना लीगल कंट्रोल है हमारा, कुछ भी हमारे पास नहीं है। देखो ब्रिटिशर्स इतने चालाक थे, उन्होंने आर्मी के थ्रू फोर्सफुली उन्होंने हमारे देश में कब्जा नहीं किया, बट उन्होंने कब्जा किया कैसे, politically, legally and head of the state के थ्रू। धीरे धीरे उन्होंने हमारे ऊपर राज करना चाहा और हम उनके कॉलोनी बन चुके। तो we do not have a, a legal control, political power, head of the state. उन्होंने ये लोगों को समझाया कि ये कॉलोनी हम बन चुके हैं और अगर हमें कॉलोनी से एक इंडिपेंडेंट स्टेट बनना है, हमें अपने भारत की संप्रभुता बनानी है, कायम करनी है, तो उसके लिए क्या रोड मैप होगा, उस रोड मैप को भी इन्होंने, रोड मैप को भी महात्मा गांधी ने भारत के लोगों के सामने रखा। और वो क्या, क्या रोड मैप था कि अगर सबसे पहले अगर हमें इंडिपेंडेंट होना है तो सबसे पहले, अभी तो हम कॉलोनी हैं ब्रिटेन की, तो हमें ये कॉलोनी का दर्जा हटवाना होगा। अब ये कॉलोनी का दर्जा हटवाने के लिए हमें क्या करना होगा, हमें डोमिनी, डोमिनियन स्टेट की मांग करनी होगी। अब ये डोमिनियन स्टेट क्या है, डोमिनियन स्टेट का मतलब कि लीगल कंट्रोल जो है और पॉलिटिकल पावर जो है, ये जो है इंडियंस को दे दी जाए।
हेड ऑफ द स्टेट भले ही आप ही का है, ठीक है, क्राउन माना जाएगा, बट जो लीगल कंट्रोल है over the India and political control और पॉलिटिकल पावर्स जो है वो इंडियंस के हाथ में होनी चाहिए। और जब ऐसा होगा तब ये कहलाएगा डोमिनियन स्टेट, जहां overall head of the state तो दूसरे कंट्री का है यानी ब्रिटेन का है, लेकिन जो लीगल पावर्स हैं और जो पॉलिटिकल पावर्स हैं ये इंडियंस के ही हाथ में हैं। तो हमें सबसे पहले अगर हम इंडिपेंडेंस होना चाहते हैं, हमें आज़ादी चाहिए, तो सबसे पहले हमें डोमिनियन, अ, डोमिनियन स्टेट की मांग करनी होगी, ठीक है। और जब डोमिनियन स्टेट हम बन जाएंगे तो हम फिर अगला हमारा स्टेप होगा कि हेड ऑफ द स्टेट भी हमारा इंडियन हो, यानी नाउ वी विल, जब ये हो जाएगा उसके बाद we will ask for the sovereign country, the status of the sovereign country. फिर हम बनाएंगे एक अपना सोवरेन कंट्री, यानी जो कि आज का भारत है। हेड ऑफ द स्टेट भी यहाँ पे इंडियन होगा। लेकिन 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 याद रखना यहाँ पे एक शर्त थी। शर्त क्या थी कि head of the state, dominion state बनाने के लिए हमें बनाना होगा फेडरेशन। फेडरेशन यानी यूनियन। अब यूनियन क्या है मैंने बताया था आपको फर्स्ट क्लास में भी, और फेडरेशन सिस्टम भी हमने समझा था, तो आपको शायद याद होगा। अदरवाइज हम जब फेडरेशन यूनियन करेंगे आर्टिकल 1 से 4 तक में, उसमें डिटेल बात करेंगे, बट अभी के लिए आप समझो कि हमको एक यूनियन बनाना था, बिकॉज आप सभी जानते हैं पाँच सौ बावन तिरपन कितने, आई थिंक, हाँ 553 कुछ, अ, यहाँ पे प्रिंसली स्टेट्स थे हमारे कंट्रीज में, प्रोविंशियल स्टेट्स थे, है ना। तो हमारा जो इंडिया था ना, ओवरऑल जो इंडिया था ये डिवाइड था, डिवाइडेड बिटवीन द प्रिंसली और provincial states and some autonomy, autonomous states, तो इनके बीच में डिवाइड था, इनका डिवीजन था। तो हमें इसके लिए सबसे पहले क्या करना था, फेडरेशन बनाना था कि हम जब एक यूनियन बन जाएंगे तो यूनियन के तौर पे हम कहेंगे कि आप हमें डोमिनियन का दर्जा दो, क्योंकि हम यहाँ पे अब लीगल पॉलिटिकल कंट्रोल करना चाहते हैं, और फिर जब डोमिनियन मिल जाएगा तो उसके बाद हम सिंपली सोवरेनिटी का मांग करेंगे, सोवरेनिटी की मांग करेंगे। लेकिन यहाँ पे ये याद रखना है कि जो हमारे महान प्रिंसली स्टेट्स थे, इन्होंने मना कर दिया कि नहीं भैया, हम नहीं बनाएंगे आपके साथ फेडरेशन। क्यों नहीं बनाएंगे? अब एक बात बताओ, इन्होंने साइन की थी suzerainty. Suzerainty was basically a, इसमें समझते हैं, हाँ, suzerainty was a basically the agreement, ठीक है, ये कुछ नहीं, ये बस एग्रीमेंट था ब्रिटिशर्स का और प्रिंसली स्टेट्स के बीच में कि भैया हम जो ब्रिटिशर्स हैं, ब्रिटिशर्स बहुत चालाक थे, उन्होंने क्या बोला कि आप एक काम करो, आपका जो डिफेंस है, डिफेंस है और फॉरेन अफेयर्स है और जो कम्युनिकेशन है ना, इसे हमें दे दो, ये हम कंट्रोल करेंगे। ओवरऑल बाकी चीजें आप अपने प्रिंसली स्टेट्स में कर सकते हैं। मतलब ये देखो, आप इसे ऐसे समझो, दिस इज द हैदराबाद, ठीक है, suppose this is the Hyderabad state. Now इसमें क्या किया गया कि प्रिंसली स्टेट सपोज है ना, तो इसमें क्या बोला इन्होंने कि ये हैदराबाद के अंदर जो यहाँ पे निजाम था, उस समय निजाम चलता था वहां पे, तो ये जो निजाम था ना, इसके पास इतनी पावर्स थी कि ये अंदर जितने भी कंट्रोल, अ, जितने भी सिविल, अ, इसके एडमिनिस्ट्रेशन था, ये सब चला सकता था। लेकिन जो ये डिफेंस था और फॉरेन अफेयर्स था, ये ब्रिटिशर्स के हैंड में था। सो यहाँ पे ब्रिटिशर्स वर अपर हैंड, ठीक है। लेकिन अंदर ये चाहे कुछ भी करे, तो इनको क्या, इन्होंने क्यों मना किया अब ये बताओ। इनको जब सारी सुख सुविधा, वैसे भी निजाम राजा ये जो भी थे, ये सब पर्सनल प्लेजर इन, में इंडल्ज थे, अपनी ही सु-, सुख सुविधाओं में जब इनको सब चीज मिल रहा था, तो ये क्यों ये चाहेंगे कि एक अलग सा राष्ट्र बना के हमारी पावर्स को हम लिमिटेड करें, है ना। तो इन्होंने मना कर दिया कि नहीं, we will not make a federation with you, क्योंकि इनको सारी सुविधाएं मिल रही थी। तो इन्होंने क्या किया, महात्मा गांधी ने बोला कि चलो ठीक है, अभी के लिए क्या करते हैं कि प्रोविंशियल स्टेट आप जो हैं वो आप दर, आप मांगिए स्टेटस ऑफ प्रोविंशियल ऑटोनॉमी। मतलब ऑटोनॉमी मतलब कि जितने भी फैसले डायरेक्टली सेंट्रल लेती है उसके थ्रू आप प्रोविंशियल ऑटोनॉमी मांगिए। और बाई कैमरलिज्म, बाई कैमरलिज्म और यूनिकैमरलिज्म होता है। बाई कैमरलिज्म का मतलब है जैसे L S R R S होता है ना, रा-, लोकसभा राज्यसभा, तो इन्होंने अभी एक सिंगल लेजिस्लेटिव काउंसिल चल रही थी, तो इन्होंने राज्यसभा की भी मांग करी, यानी एक स्टेट को भी रिप्रेजेंट करने वाला एक काउंसिल होना चाहिए। That is the bicameralism. Unicameralism मतलब सिर्फ एक काउंसिल होगी वहां पे, सपोज मान लो लेजिस्लेटिव काउंसिल जैसे लोकसभा, ठीक है ना, एक काउंसिल। लेकिन बाइकैमरलिज्म मतलब राज्यसभा भी वहां पे एग्जिस्ट करेगी। That is the basic simple funda. Now जब आप बाइकैमरलिज्म की मांग कर लेंगे तो आपके पास होगी डिवीजन ऑफ पावर, यानी यूनियन लिस्ट होगी, स्टेट लिस्ट होगी और कंकरेंट लिस्ट होगी। और यही मांग इन्होंने रखी, क्योंकि ये तो यहाँ पे मना कर दिया इन्होंने प्रिंसली स्टेट्स ने। तो अब इनके पास जो अगला स्टेप था कि ये प्रिंसली स्टेट, प्रोविंशियल स्टेट्स जो हैं, ये प्रोविंशियल ऑटोनॉमी और बाइकैमरलिज्म की मांग करेंगे, जिसके साथ इन्हें union state concurrent list provide कराएगी, जिसमें पावर्स जो हैं वो डिवाइड हो जाएंगी और ऑटोनॉमी के थ्रू प्रोविंशियल स्टेट भी अपनी ऑटोनॉमी बरकरार कर पाएंगे, ठीक है ना। लेकिन इसी बीच हो जाता है वर्ल्ड वॉर वन 1914। याद रखना 1909 में आया था Morley-Minto रिफॉर्म, उसके बाद वर्ल्ड वॉर हो गया 1914 से, अ, 28 जुलाई 1914 को स्टार्ट हुआ था और नवंबर 1919 को ये खत्म हुआ, अ, 1918 को शायद, हाँ 1918 को, बट 1919 भी कहीं कहीं ये आता है जिक्र, तो 1919 को ये खत्म हुआ सपोज, ठीक है ना। नाउ इसके बाद आता है Government of India Act of 1919। और ये क्या था, इसे भी कहा गया Montagu Chelmsford reform. What is Montagu Chelmsford reform? Of course Montagu कौन था? Secretary of the state of India उस टाइम का, और लॉर्ड चेम्सफोर्ड कौन था? वो वायसराय था इंडिया का, इसलिए बेसिकली उन्हीं के नाम पे भी इसे कहा गया इस तरीके का, जैसे Morley-Minto रिफॉर्म कहा गया ना, वैसे ही। तो Montagu Chelmsford reform was, uh, like this, where the Montagu was the secretary of the state of India at that time and the Lord Chelmsford was the viceroy of India, and that is the picture आप देख सकते हैं स्क्रीन पे, ठीक है। नाउ इसके फीचर्स क्या थे? इन्होंने इसकी मांग को उठाते हुए लिस्ट तो प्रोवाइड कराई, मैंने बताया प्रोविंशियल ऑटोनॉमी की मांग करी इन्होंने, लेकिन साथ में जब इनके पास, क्योंकि वर्ल्ड वॉर वन होने के बाद इनके ऊपर दबाव था, तो इन्होंने क्या किया कि लेजिस्लेटिव लिस्ट बनाई एक, जिसमें यूनियन और स्टेट दोनों की इंपॉर्टेंट पावर्स थी एक ही में। अच्छा देखना, डबल गेम खेल रहे हैं यहाँ पे, नाम <laughs> हर जगह name sake, for the name sake वो काम किया करते थे हर चीज। और एक प्रोविंशियल लिस्ट बनाई, यूनियन और स्टेट की जितनी इंपॉर्टेंट पावर्स थी, जैसे डिफेंस, अ, है ना, डिफेंस हो गया, फॉरेन हो गई, टेलीकम्युनिकेशन, अ, कम्युनिकेशन हो गया, सॉरी, तो ये सारी इंपॉर्टेंट पावर्स किसके अंदर थी? लेजिस्लेटिव लिस्ट के अंदर। अब जो प्रोविंशियल लिस्ट बनाई उसमें भी दो सब्जेक्ट्स में इस, इसे डिवाइड कर दिया। दो सब्जेक्ट कौन कौन सा? एक रिजर्व सब्जेक्ट और एक ट्रांसफर्ड सब्जेक्ट। ट्रांसफर्ड सब्जेक्ट समझते हैं, it is a this subject जिसमें इसमें जो सब्जेक्ट्स आते थे, it was administered by the governor of the provincial states with the aid of the minister responsible to the legislative council. समझ रहे हो दोहरा गेम। और इधर जो एडमिनिस्ट्रेशन था ये भी गवर्नर के थ्रू चलाया जा रहा था, उसकी एग्जीक्यूटिव काउंसिल के through, but without being responsible to the legislative council, ठीक है। तो ये गवल, ये जो डबल स्कीम इन्होंने खेली, इसे कहा गया डायआर्ची सिस्टम। डायआर्ची सिस्टम मतलब ये ग्रीक का वर्ड है, डाई और आर्ची मतलब डाई मतलब डबल और आर्ची मतलब रूल। तो ये डबल रूल खेल रहे थे, इधर से भी पावर ये ट्रांसफर कर लिया और ये तो इसमें इंपॉर्टेंट पावर रखी ही थी, तो हर तरीके से, अ, कुल मिला के इनकी बैंड बजा दी। तो अनफॉर्चुनेटली बट इधर इन्होंने क्या किया, bicameral system, bicameral legislature को इंट्रोड्यूस कर दिया, जिसमें इन्होंने अपर हाउस और लोअर हाउस दोनों को, अ, इंट्रोड्यूस करा। जैसे अपर हाउस मतलब council of state Rajya Sabha, and lower house मतलब लेजिस्लेटिव काउंसिल, अ, असेंबली जो हुआ करती थी, ठीक है ना, तो लोअर हाउस वो कहलाई। अब मेजॉरिटी के जितने भी मेंबर थे ना इन काउंसिल्स में, वो डायरेक्टली चुने जाते थे, इलेक्शन होता था, याद रखना इलेक्शन डायरेक्टली होता था वहां पे। लेकिन as a result double government system था, सब, अ, स्ट्रेस हुआ यहाँ पे, इन ये एज अ रिजल्ट ये चला नहीं, इसका भी विरोध किया गया, ठीक है। क्योंकि जब हर चीज नया नाम मात्र के लिए आप दे रहे हो, लेकिन powers in the reality in the ground level पे कुछ है नहीं, जीरो था, तो ऑफ कोर्स इसका अनसक्सेसफुल होना था ही, ठीक है। नाउ अब आते हैं, एक सेकेंड, हाँ, तो ये था इसका एक फीचर। अब एग्जीक्यूटिव काउंसिल जो थी इसमें, इसमें तीन में से टोटल छह मेंबर्स में जो उनकी वाइसराय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल थी ना, याद करो, उसमें छह में से तीन मेंबर्स जो थे वो इंडियंस थे। अब भले ही नॉमिनेटेड थे जो भी था, है ना। एक सेकंड, शायद यहाँ पे, हाँ नहीं सही चल रहे हैं हम, हाँ। तो सेपरेट इलेक्टोरेट इस एक्ट में फिर दिया गया। वहां पे किस, अ, 1909 में किसको दिया गया, मिंटो ने किसको दिया, मुस्लिम्स को, है ना। लेकिन यहाँ पे इसने, इस एक्ट ने मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म के नाम पे जो इन्होंने धोखा किया, वो पहला तो डायआर्ची सिस्टम लागू कर दिया, दूसरा सेपरेट कर दिया फिर से इलेक्टोरेट, सिखों को भी भिड़ा दिया, एंग्लो इंडियंस, एंग्लो इंडियंस कौन है, एंग्लो इंडियंस बेसिकली समझ लो जिसकी मेल जो, अ, अ, प्रोजिनी है ना, अ, मतलब जो मेल, अ, मतलब जैसे सपोज ब्रिटिशर्स इंडियन आए, इंडिया में आए, या जितने भी यूरोपियंस हैं आज की डेट में जो इंडिया में हैं, तो उनके जो मेल फादर और जो मेल वाला जो है ना जेंडर, तो वो यूरोपियन होगा और जो फीमेल है वो इंडियंस, उनके जो बच्चे हैं, उनकी जो जनरेशन है that is called the Anglo Indians. अभी बेसिकली सिंपल वर्ड में समझ लो तो एंग्लो इंडियंस मतलब उनकी जो संतानें हैं, ठीक है ना, यूरोपियंस और इंडियंस की मिक्स, ठीक है ना। तो वो और यूरोपियंस भी थे जितने, तो इन सबको सेपरेट इलेक्टोरेट दे दिया कि इनको भी अलग रिप्रेजेंटेशन है ना, और लिमिटेड फ्रेंचाइजेस दी गई। लिमिटेड फ्रेंचाइजेस मतलब जितने भी लोग थे, ये सिस्टम देखो वर्ल्ड में चलता था हर जगह, तो इंडिया में भी इन्होंने लागू किया। लिमिटेड फ्रेंचाइजेस मतलब आपने भी देखा होगा कि फ्रेंच रिवॉल्यूशन जब हुआ था तो वहां पे भी इसी बेस में हुआ था, जो वहां पे जो थर्ड स्टेट्स थे वो यही सिस्टम था कि प्रॉपर्टी बेस्ड में देते थे उन लोग, अ, अ, फ्रेंचाइजीज, तो उनके पास था नहीं। सेम यहीं पे, अ, ऐसे सिस्टम किया कि जिनके पास प्रॉपर्टी होगी, जिनके पास टैक्स होगा, जो एजुकेशन, एजुकेटेड पीपल्स होंगे, सिर्फ उनको वोट का अधिकार दिया गया, यानी राइट टू वोट। देखो लिमिटेड फ्रेंचाइज जब भी लिख जाए ना तो सीधे समझ लो वहां पे कि राइट टू वोट है। अब इन्होंने नया ऑफिस क्रिएट किया हाई कमिश्नर का इंडिया के लिए, ठीक है, कहाँ पे, लंदन में। इंडिया का जो हाई कमिश्नर है वो लंदन में बैठेगा और लंदन में जो हाई कमिश्नर है उसे कुछ पावर्स दी गई secretary of the state of India की, ठीक है। So some powers of the secretary of the state of India was transferred to the high commissioner of India to the England और लंदन, ठीक है। Now they also establish a central public service commission. जो यूपीएससी है ना, union, union public service commission, उसको पहले सेंट्रल पब्लिक सर्विस कमीशन कहा गया। तो 1926 में इन्होंने इसे एस्टैब्लिश करा एक ग्रुप के, एक ऑर्गेनाइजेशन के, अ, तौर पे, सेंट्रल पब्लिक सर्विस कमीशन 1926, है ना, for recruiting the civil servants in India. But it was also failed because of due to the non cooperation movement by the Gandhi ji. Non cooperation movement चल रहा था, याद करो, ठीक है। अब, अब आता है साइमन कमीशन। अब साइमन कमीशन कहाँ से आ गया? देखो बेसिकली डिमांड उठी थी इस बीच कि हमारा एक कॉन्स्टिट्यूशन होना चाहिए। तो बेसिकली साइमन जो था ना, ये जॉन साइमन, तो ब्रिटिश गवर्नमेंट और ब्रिटिश पार्लियामेंट ने क्या करा, एक जॉन साइमन के अंडर, मतलब जा-, जॉन साइमन की लीडरशिप में 7 मेंबर्स की कमेटी भेजी कि वो जाके न्यू कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में, इंडिया को जो न्यू कॉन्स्टिट्यूशन बनाना है उसके बारे में सर्च करे, रिसर्च करे और मतलब बताएँ कि कैसे बनेगा, उसको कॉन्स्टिट्यूट करें। तो बेसिकली इसका ऑब्जेक्टिव ये था, to report on the condition on India under the new constitution. लेकिन याद रखना यहाँ पे 7 मेंबर थे कमेटी में, चेयरमैन कौन था? जॉन साइमन, इसीलिए इसे कहा गया जॉन साइमन कमीशन। लेकिन इसमें सारे members, all members were the Britishers, सारे ही गोरे लोग थे, यानी अंग्रेज थे, ठीक है, सारे ही अंग्रेज बंदे यहाँ पे थे जिन्होंने इस कमेटी को लीड करा। और इसीलिए इंडियन पार्टी, मुस्लिम लीग जो भी थी, है ना, और इंडियन नेशनल कांग्रेस, इन्होंने बायकॉट कर दिया इस कमीशन को, बोला नहीं हम इस कमीशन को नहीं मानते। और आपने देखा होगा इसीलिए यहाँ पर नारे लगे थे, Simon go back, Simon commission वापस जाओ, ठीक है। तो this was the situation at that time. और जब साइमन कमीशन आता है तो हालाँकि इन्होंने रिकॉग्नाइज नहीं करा, लेकिन जब साइमन कमीशन ने अपनी रिपोर्ट सबमिट करी टू द ब्रिटिश पार्लियामेंट, तो ब्रिटिश पार्लियामेंट ने क्या किया, अच्छा एक सेकेंड, जब ब्रिटिश पार्ल-, ये जो साइमन कमीशन ने क्या करा, 3 टाइम की round table conference, round table conference को मैं भूल गया, sorry, so round table conference को इन्होंने 3 बार राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस करी, लेकिन एज अ रिजल्ट, और किसके बीच में था ये, ब्रिटिश गवर्नमेंट, ब्रिटिश इंडिया और इंडियन प्रिंसली स्टेट, क्योंकि इंडियन पार्टीज ने तो बाइकआउट कर दिया, लेकिन जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी और ब्रिटिश इंडिया थी, यानी ब्रिटिश जो यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेशन था और प्रिंसली स्टेट जो राजाओं का स्टेट था, वो इसमें पार्टिसिपेट किए, लेकिन एज अ रिजल्ट कुछ हुआ नहीं। इन्होंने वाइट पेपर जारी किया ऑफ अ कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स और सबमिट करी अपनी report to the British parliament. लेकिन ब्रिटिश पार्लियामेंट को जब ये रिपोर्ट सबमिट करी गई तो ये रिपोर्ट में इन्होंने सिर्फ कुछ चेंजेस करे, uh, certain changes were made in between the, uh, in this, uh, what to say, uh, report and they introduced the Government of India 1935 और इन्होंने इस एक्ट को पास किया और ये बहुत इंपॉर्टेंट एक्ट है, है ना। नाउ इसके फीचर्स आप समझ लो क्या-क्या थे। इन्होंने इसके थ्रू ऑल इंडिया फेडरेशन बनाया प्रोविंशियल और प्रिंसली स्टेट को। अब यहाँ पे याद रखना, इन्होंने ऑल इंडिया फेडरेशन बनाने को मंजूरी दी और अब सारे ही आ चुके हैं प्रिंसली को छोड़ करके, है ना। प्रिंसली के भी कुछ आए थे, कुछ, अ, अब, अब ज़्यादातर लोग नहीं आए थे, वो तो बाद में आते हैं, आप सभी जानते हैं जब वो, अ, एक्सेशन हो रहा था उसमें, अ, है ना, लेटर ऑफ एक्सेशन चल रहा था उस टाइम पे, उस पे हम बात करेंगे। नाउ तो यहाँ पे इसका फीचर आप समझो कि जैसे ही, जैसे ही इस्टेब्लिश किया गया ऑल इंडिया फेडरेशन, उसके बाद इन्हें प्रोवाइड कराई गई फेडरेशन लिस्ट, प्रोविंशियल लिस्ट और कंकरेंट लिस्ट। फेडरल लिस्ट में जो था ऑलमोस्ट ऑफ 59 सब्जेक्ट्स थे जिसे एंट्री बोला जाता है। जो प्रोविंशियल लिस्ट थी इसमें 54 सब्जेक्ट्स थे, है ना। एक सेकंड, ये क्या हो रहा, हाँ <laughs> कुछ भी दब रहा है। चलो, कॉन्स्टिट्यू, अ, कंकरेंट जो लिस्ट था इसमें 36 सब्जेक्ट्स थे और एंट्री थी। और जितनी अदर पावर्स थी ना, रेसिडरी पावर, रेसिडरी पावर मतलब इसके अलावा जितने भी लिस्ट में यहाँ पे थे सब्जेक्ट्स, उसके अलावा जो भी कोई पावर्स आती है अगर, वो वायसराय के अंडर थी, वो वायसराय इशू कर सकता था। अब इन्होंने प्रोविंशियल ऑटोनॉमी का स्टेटस भी दे दिया, डायआर्ची सिस्टम जो, अ, निकाला था उसे अबॉलिश कर दिया, लिमिटेड फ्रेंचाइजेस को जारी रखा वही प्रॉपर्टी टैक्स बेसिस पे, है ना। और इन्होंने एसपीएससी और जॉइंट पीएससी को भी जारी किया, मतलब इस, अ, निकाला, मतलब state PSC, sorry, state PSC और जॉइंट पीएससी मतलब पब्लिक सर्विस कमीशन। और इन्होंने आरबीआई को स्टैब्लिश करा अंडर द लीगल सैंक्शन 1934। तो this was the feature of the 1935 government of India act, uh, government of India act 1935। अब अगस्त 1940 में इंग्लैंड क्या कहता है कि अगर देखो उस समय वर्ल्ड वॉर में सपोर्ट, वर्ल्ड वॉर चलने वाला चल रहा था, तो वर्ल्ड 39 से स्टार्ट हो गया था। तो च-, 1940 में इंग्लैंड के प्रधानमंत्री ने क्या डिमांड करी कि अगर इंडिया सपोर्ट करता है वर्ल्ड वॉर टू में तो इंडिया को हम आज़ाद कर देंगे, ठीक है। लेकिन जब एज अ रिजल्ट क्या हुआ, वर्ल्ड वॉर टू, अच्छा ये याद रखना वर्ल्ड वॉर टू का अभी 75वां वर्षगांठ मनाया जा रहा है। जैसे कल रूस में एक, अ, रेड स्क्वायर में परेड भी हुई थी, आपने देखा था, हमारे डिफेंस मिनिस्टर वहाँ पे मौजूद थे, ठीक है ना। तो वर्ल्ड वॉर टू यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, तो वर्ल्ड हिस्ट्री में वर्ल्ड वॉर टू देख लेना, ये भी थोड़ा सा यहाँ पे बताने वाली बात थी, तो ठीक है। तो वर्ल्ड वॉर टू के लिए इन्होंने सपोर्ट मांगा और बोला कि हम ठीक है आपको ऑटोनॉमी डोमिनियन स्टेट का दर्जा दे देंगे। लेकिन जब वर्ल्ड वॉर टू हुआ, इन्होंने भेजा क्रिप्स मिशन, और क्रिप्स मिशन में भी बात बनी नहीं, तो गांधी जी ने बा-, कहा कि बहुत हो गया यार, तुम हमेशा मूर्ख बनाते हो। इन्होंने बोला चलो अब करते हैं, या तो करो या मरो, करो या मरो, यानी quit India movement was started by the Gandhi ji in 1942। और 1946 में जब वर्ल्ड वॉर टू मतलब 45 में हो जाता है और फाइनली यूएन भी गठित हो जाता है, यूएन बन जाता है ऑर्गेनाइजेशन। उसके बाद जब ये वर्ल्ड वॉर टू के बाद क्लीमेंट एटली जो कि प्रधानमंत्री थे उस टाइम इंग्लैंड के, ये भेजते हैं कैबिनेट मिशन। अब कैबिनेट मिशन क्या है, तो कैबिनेट मिशन को आप ऐसे समझो कि तीन कैबिनेट मिनिस्टर जो थे इंग्लैंड के, उन्हें भेजा गया इंडिया। कौन-कौन से थे वो तीन, अ, cabinet ministers? Lord Pethick Lawrence, Sir Stafford Cripps and the A V Alexander. आपको ये याद करने की जरूरत नहीं है, बट मैं क्रोनोलॉजी बेस में बता दे रहा हूँ, बाकी याद करने की ऐसी कोई जरूरत है नहीं। तो तीन कैबिनेट मिनिस्टर्स को भेजा, जिसे कहा गया कैबिनेट मिशन। और इसका ऑब्जेक्टिव क्या था कि जितना जल्दी से जल्दी, as early as possible, India को हम आजाद करने में उसकी मदद करें। और फिर ultimately they just made, they just sanctions, sanction the constituent assembly, और यहाँ पर गठित होती है कंस्टिट्यूएंट असेंबली। अब कंस्टिट्यूएंट असेंबली का जो बेसिक डेटा है उसके बारे में हम जब अगले क्लास में जब हम बात करेंगे लेज-, अ, प्रियम्बल के बारे में, तब हम इसे एक डिटेल वे में पढ़ेंगे, क्या था, कैसे बना, क्या हुआ। लेकिन आप ओवरऑल ये समझो कि constituent assembly second cabinet mission ने सैंक्शन दिया 1946 को, ठीक है, तब जाकर ये बनता है कंस्टिट्यूएंट असेंबली। और फिर आ, उसके बाद की बातें हम पर्टिकुलर लेक्चर में बात करेंगे। और यहाँ पर आता है last India independence act of 1947। देखो फरवरी दो हज़ार, अ, मतलब 1947 में, 20 फरवरी 1947 को क्लीमेंट एटली क्या कहते हैं कि हम ब्रिटिश रूल से आजाद कर देंगे इंडिया को, ठीक है ना, बाई 30 जून ऑफ 1948। लेकिन वहां पे मुस्लिम लीग का अलग चल रहा था कि हमको अलग बनाना है, पा-, अलग देश चाहिए पाकिस्तान के नाम से।
तो तीन बार इन्होंने एक प्लान रखा माउंटबेटन ने, आ, मतलब, सॉरी, हाँ, तीन बार प्लान रखा गया टू पार्टी, पार्टीशन, लेकिन बनी नहीं बात। चौथे बार, चौथी बार जब माउंटबेटन ने इस प्लान को रखा, किस प्लान को, पार्टीशन के प्लान को, तीन जुलाई, तीन जून 1947 को, और इसमें जो प्रोविजंस बनाए गए उसे एक्सेप्ट किया गया कांग्रेस के थ्रू भी और मुस्लिम लीग के थ्रू भी, एमएल मतलब मुस्लिम लीग, ठीक है ना। और इसी को कहा गया है mount, Mountbatten plan. Mountbatten plan कुछ नहीं था, बस ये था कि उन्होंने जो प्लान बनाया उसके थ्रू पार्टीशन हुआ इंडिया का, पाकिस्तान, इंडिया पाकिस्तान का, ठीक है ना। सो माउंटबेटन प्लान उसे एक्सेप्ट किया गया 3 जून 1947 को by both the parties, Congress and the Muslim Leagues, ठीक है ना। Now Indian independence bill was introduced. इसके बाद इंडिया इंडिपेंडेंस बिल जो था ब्रिटिश पार्लियामेंट में इंट्रोड्यूस किया गया 4 जुलाई 1947 को, जो कि पास होने के बाद जिसे रॉयल असेंट भी मिल जाता है, यानी क्वीन का भी कंसेंट मिल जाता है 18 जुलाई 1947 में। और याद रखना इस बिल में क्या लिखा था, इस बिल में लिखा था that end of the British rule in India from appointed day of the fifteenth of August 1947 will be the India will be the two dominion state of the British of India and Pakistan. याद रखना मैंने क्या बोला, इसमें लिखा था end of British rule appointed day from the appointed day of the fifteenth of August 1947 in India and Pakistan. मतलब ये डोमिनियन स्टेट होंगे, हेड ऑफ द स्टेट अभी भी ब्रिटेन का होगा, लेकिन ये कैसे बाद में हमारा बनता है ये बहुत इंटरेस्टिंग कहानी है, इसे हम समझेंगे प्रियम्बल के लेक्चर में। लेकिन आप अभी इसे समझ सकते हो कि end of the British rule appointed day of the fifteenth of August 1947 को यहाँ पे होता है और ये डोमिनियन स्टेट बन जाता है। और यहाँ पर कोई वॉइसराय नहीं होगा जब तक कि ये, अ, कॉन्स्टिट्यूशन बन नहीं जाता दोनों कंट्री का। लेकिन यहाँ पे होगा गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया और गवर्नर जनरल ऑफ पाकिस्तान, ठीक है ना, और वो थे लॉर्ड माउंटबेटन, जब तक कि कॉन्स्टिट्यूशन बन नहीं गया। इसके बाद की क्या कहानी है, बहुत इंटरेस्टिंग कहानी है, इसको हम समझेंगे प्रियम्बल वाले क्लास में जो कि अगले हफ्ते नेक्स्ट वीक होने वाली है। So I think this lecture is, uh, uh, very, uh, important और बहुत मजा आया होगा आपको, बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट्स और कंसेप्ट क्लियर हो गए होंगे। तो अगर आपको ये पसंद आया हो lecture, so please like, comment and share with your friends, colleague and family members. और अगर आपको कोई डाउट हो तो please you can comment also and you can also mail me at my email address m vivek mishra zero two four at the rate gmail dot com. So thank you for watching this video. मिलते हैं अगले लेक्चर के साथ, तो तब तक के लिए कीप स्टडी और खूब पढ़ाई करते रहो बस, okay, and nothing else. So thank you for watching this video. Bye bye.